Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Wealth Unlimited. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ लेटेस्ट आईपीओज के Grey Market Premium की, एज वेल एज इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन-कौन से नए IPO है जो मार्केट में हिट हो सकते हैं और उनमें कैसी डिमांड हमें दिखाई दे सकती है in future. So before starting the video, अगर आप लोग इस चैनल पे नए आए हो तो please make sure to hit the subscribe button and do like this video. चलिए बात करें पहले IPO की, तो पहले IPO का नाम है Nexus Select REIT IPO। आप देख सकते हैं जो ये है, ये एक रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट का IPO है and it is backed by the large one of the largest institutions, investment institutions, Blackstone. आप देख सकते हैं जो ये पर्टिकुलर IPO की एप्लीकेशन थी उसकी ओपनिंग डेट थी मई 9 एंड क्लोजिंग डेट है मई 11 2023, यानी कि पिछले कल का दिन। इसमें आप अब एप्लीकेशन नहीं लगा सकते हैं। हाउएवर जो इनके सब्सक्रिप्शन स्टेटस है वो QIBs में 4.8 टाइम्स है एंड अदर्स में 6.23 टाइम्स। जो इनका टोटल सब्सक्रिप्शन हुआ है वो है 5.45 टाइम्स का। तो मुझे लगता है कि ये जो सब्सक्रिप्शन स्टेटस था ये इतना भी ज़्यादा चौंकाने वाला नहीं है, ना ही ये अच्छा है ना ही बुरा है। एक डिसेंट सब्सक्रिप्शन मिला है इस पर्टिकुलर कंपनी को, बट आप इस पर्टिकुलर कंपनी में ज़्यादा लिस्टिंग गेन्स के बारे में नहीं सोच सकते हैं क्योंकि यहाँ पे डिमांड बहुत ही कम दिखाई गई है। जैसा हम जानते हैं कि मैनकाइंड फार्मा का IPO आया था, वहाँ पे QIBs ने 50 टाइम्स अपना पैसा लगाया था, जिसके वजह से उस पे इस IPO में एक डिमांड जनरेट हुई थी, Grey Market Premium बढ़ा था। बट वैसा कुछ आपको इस पर्टिकुलर IPO में बहुत कम देखने के लिए मिलेगा। हाउएवर ये कंपनी काफ़ी अच्छी है और इसके जो वैल्यूएशंस है मैंने वो भी चेक की है, वैल्यूएशंस वाइज भी ये कंपनी काफ़ी अच्छा करते हुए दिखाई दे सकती है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप वेट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर कंपनी को मार्केट में लिस्ट होने का। उसके बाद अगर आपको अपने पोर्टफोलियो का कुछ पार्ट रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट्स में डालना है और आप इतना बड़ा पैसा खर्च नहीं कर सकते हैं, तो आप इस पर्टिकुलर IPO या इस पर्टिकुलर स्टॉक के थ्रू अपने रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट्स को प्ले कर सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्स कर सकते हैं। चलिए बात करें Nexus Select REIT IPO के Grey Market Premium की, तो आप देख सकते हैं जो इसका Grey Market Premium है वो चल रहा है दो रुपये, जो होता है 2%। ये जो पर्टिकुलर IPO है ये आने वाला है सौ रुपये के अपर प्राइस बैंड पे, और अगर आपने इस पर्टिकुलर IPO में एप्लीकेशन लगाई है तो आपको ये लिस्ट होते हुए दिख सकता है रफली अराउंड एक सौ दो रुपये के आसपास। और ये पिछले दो दिन से स्टेबल है, ना इसमें बढ़ोतरी हो रही है ना इसमें कमी दिख रही है, क्योंकि अगेन मार्केट में ना डिमांड है, डिमांड ज़्यादा है ना इसकी सप्लाई ज़्यादा है। तो मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर IPO अगर आपके पास है या अलॉट किया है तो all the best. Most likely जो इसके अलॉटमेंट होंगे वो लॉटरी बेसिस पे नहीं होंगे। तो अगर आपने अदर्स में अप्लाई किया है और अगर आपने छः एप्लीकेशंस लगाई है तो एटलीस्ट आपको एक एप्लीकेशन इस पर्टिकुलर IPO में मिलते हुए दिखाई दे सकती है।
चलिए, जो सेकंड IPO है जो मार्केट में आने वाला है, राइट, अभी ये आया नहीं है, ये अभी आएगा, जिसका नाम है Krishca strapping solution limited IPO। मैं आपको बता दूं कि ये एक SME IPO है, ओके। इसमें आप रिटेल इन्वेस्टर्स पैसा लगा सकते हैं, बट आप में इस, आपको इस पर्टिकुलर IPO में पैसा लगाने के लिए एक लार्ज कॉर्पस चाहिए होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जो मिनिमम लॉट होता है नॉर्मल मेन लाइन IPO में वो होता है चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये का, बट यहाँ पे आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा रुपये खर्च करने पड़ सकते हैं। आप देख सकते हैं ये जो पर्टिकुलर कंपनी है, ये जो कंपनी आने वाली है, लिस्ट होने वाली है मई 16 टू मई 19 को, और आप देख सकते हैं जो ओपनिंग डेट है वो मई 16 की रहेगी, क्लोजिंग डेट मई 19 की रहेगी। अलॉटमेंट आपको 24 तारीख तक दिख जाएंगे और ये सिर्फ 18 करोड़ रुपीस का IPO है, काफ़ी छोटा IPO है, राइट, इसीलिए इसे SME कैटेगरी में डाला गया है। और आप देख सकते हैं अगर आपको इस पर्टिकुलर IPO में एक लॉट लगाना है तो एक लाख आठ हज़ार रुपये आपको इस पर्टिकुलर IPO में चाहिए होंगे। जो इसमें रिटेल पोर्शन है वो काफ़ी बड़ा रखा गया है, thirty five, thirty five percent का, तो आप अपने चांसेस इसमें प्ले कर सकते हैं। हाउएवर जितने भी SME IPOs होते हैं वो काफ़ी रिस्की होते हैं, प्लस इनमें रिस्क और रिवॉर्ड दोनों ही बहुत ज़्यादा रहता है। आप देखेंगे जो ये पर्टिकुलर कंपनी है इसके प्रॉफिट्स, जो नेटवर्थ है वो इंक्रीज होते हुए दिखाई दी है और इनके प्रॉफिट्स में भी काफ़ी अच्छा उछाल आता हुआ दिखाई दिया है। ये कंपनी 2020 एंड 2021 में लॉस बना रही थी, वहीं पे इस पर्टिकुलर कंपनी ने मार्च 2022 के क्वार्टर में एंड फरवरी 2023 के क्वार्टर में दिखाया है कि इन्होंने 7.85 करोड़, मतलब कि 7 टाइम्स क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अपने प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को जंप किया है, जिसके वजह से इस पर्टिकुलर IPO का जो Grey Market Premium है वो भी काफ़ी हाई वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है। मैं आपको इस पर्टिकुलर IPO का अगर Grey Market Premium दिखाऊं तो आप देख सकते हैं वो चल रहा है थर्टी फाइव रुपीज़। यस, आप इस पर्टिकुलर IPO को लिस्ट होते हुए देख सकते हैं 89 रुपीज़ पर, और ये आपको देता है प्रीमियम ऑफ 64.81%। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी डिमांड जनरेट होते हुए दिखाई दी है इस पर्टिकुलर IPO के लिए अभी के टाइम पे Grey Market Premium में। However it is subjective to the market के सेंटिमेंट्स कैसे रहते हैं और इस पे लोगों का सब्सक्रिप्शन कैसा रहता है या QIBs का इंटरेस्ट कैसा रहता है, उसके बेसिस पे आप डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे इस पर्टिकुलर Grey Market Premium को बढ़ता और कम होता हुआ देख सकते हैं। बट एट प्रेजेंट जो इसका लिस्टिंग प्रीमियम है 64.81% का, वो काफ़ी ही धमाकेदार है। तो डेफिनेटली आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से इस पर्टिकुलर IPO में इन्वेस्ट करने के बारे में रिव्यूज़ लेने चाहिए। जो मैं आपके सामने वीडियो रख रहा हूँ ये ओनली एजुकेशन पर्पस के लिए है और ये मेरी रिसर्च मैं आपके साथ प्रेजेंट कर रहा हूँ। जो लास्ट IPO है, जो करंटली रनिंग IPO है अभी के टाइम पे मार्केट में, वो है Auro Impex का। Auro Impex and chemical limited, ये केमिकल कंपनी है।
और ये बेसिकली बनाती है electrodes, electromagnet wrapper, tank fabrications ये पर्टिकुलर कंपनी करती है। ये पर्टिकुलर IPO की जो लास्ट क्लोजिंग डेट है एप्लीकेशन की वो है मई 15 2023। तो अगर आप इंटरेस्टेड है इस पर्टिकुलर IPO में इन्वेस्ट करने के लिए तो आपको मई 15 2023 से पहले इसमें एप्लीकेशन लगा देना चाहिए। आप देख सकते हैं जो इसका प्राइस बैंड है वो है 74 टू 78 का और इसके एक लॉट का साइज है 16,000 शेयर्स। ये अगेन एक SME ipo है, 27 करोड़ का सिर्फ एक छोटा सा IPO का साइज है और इसमें अगर आपको लॉट अलॉटमेंट लगाना है या एप्लीकेशन लगानी है तो आपके अकाउंट में होने चाहिए 1,24,800 रुपये, राइट। आप देखेंगे यहाँ पे भी जो रिटेल पोर्शन है वो काफ़ी बड़ा रखा गया है। रिटेल पोर्शन इस पर्टिकुलर IPO के लिए 56% है, QIB का काफ़ी छोटा पोर्शन है और NIIs के लिए 33.98। हमने काफ़ी टाइम देखा है कि जब भी ऐसा होता है जहाँ पे रिटेल पोर्शन को बड़ा रखा गया होता है और QIBs portion को दिखाया होता है छोटा, वहाँ पे एक अच्छी डिमांड क्रिएट नहीं हो पाती। मैंने आपको पहले भी बताया है और समझाया है अपनी वीडियोस में कि जो डिमांड होती है वो इंस्टीट्यूशंस ही लाते हैं। हमारे जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स काफ़ी कम मूव कर पाते हैं पर्टिकुलर कंपनीज को in terms of volume, in terms of supply and demand game. But however इस पर्टिकुलर कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो भी काफ़ी अच्छा से इंक्रीज होता जा रहा है ईयर ऑन ईयर, जिसके वजह से इस पर्टिकुलर IPO में भी Grey Market Premium एक काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। चलिए बात करें अब Auro Impex के Grey Market Premium की, तो आप देख सकते हैं जिसका Grey Market Premium है वो चल रहा है नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का, सॉरी एटी, एटीन रुपीज़ का, और ये इस पर्टिकुलर के प्राइस बैंड पे जिस पे आ रहा है उस पे आपको प्रीमियम दे सकता है 23% के। अगर मैं इसी पर्टिकुलर कंपनी के IPO का के पेज पे आपको लेके चलूँ तो आप देख सकते हैं ये IPO है, इस पर्टिकुलर IPO का जो Grey Market Premium है वो फ्लक्चुएट हो रहा है और मुझे लगता है कि अगर इसमें डिमांड बनी रहती है तो चांसेस है कि ये पर्टिकुलर कंपनी आपको अच्छी लिस्टिंग दे सकती है। हाउएवर मुझे लगता है कि आपको इस पर्टिकुलर IPO से थोड़ा दूर रहना चाहिए, इस पर्टिकुलर IPO से रिलेटेड थोड़ा कॉशियस रहना चाहिए, because इसमें अगेन QIB का पोर्शन 1 बहुत कम है और रिटेल इन्वेस्टर्स का एक्सपोजर ज़्यादा रहने वाला है। तो इसमें अगर एक भी QIB बड़ा इंस्टीट्यूशन लिस्टिंग पे सेलिंग करता है या छोटी सी भी डिमांड एंड सप्लाई में अप्स एंड डाउन होते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत बड़ा फ्लक्चुएशन होते हुए देख सक-, दिख सकता है इस पर्टिकुलर IPO में। So be cautious, take advice from a financial adviser अगर आप, आप लोगों को इन पर्टिकुलर IPOs में इन्वेस्टमेंट करनी है, और उसके बाद आप अपना डिसीजन खुद बना सकते हैं, राइट। जो लास्ट है, अ, Tata Technologies का IPO, उसकी डिटेल आई नहीं है। However, however despite the listing Tata Technologies के IPO के Grey Market Premium में बढ़त हमें ज़रूर देखने के लिए मिली है। आप देख सकते हैं Tata Technologies का IPO जो जब इसका Grey Market Premium स्टार्ट हुआ था वो 70-72 के आसपास था और आज ये प्रीमियम पहुंच चुका है 85 रुपीज़।
अब देखते हैं कि जब इसकी इंफॉर्मेशन आती है Tata Technologies I IPO की, क्या वैल्यूएशंस रहती है और उसके बेसिस पे जानेंगे कि क्या Grey Market Premium होगा, क्या हम इंटरेस्टेड होंगे इस पर्टिकुलर IPO में अप्लाई करने के लिए या नहीं, और उस पर मैं बनाऊंगा एक पूरी detail video. That's it from my side. I hope I was able to give you a good overview कि कितने मार्केट में IPO चल रहे हैं और उनका कैसा सब्सक्रिप्शन या कैसी डिमांड आपको दिख सकती है। That's it from my side. Happy investing.